आज के इस एपिसोड में हम डिस्कस करने वाले हैं टाटा मोटर्स स्टॉक के बारे में और देखेंगे तो आप पाएंगे कि आज इस स्टॉक ने आ, सभी निफ्टी के जितने भी स्टॉक थे वो सभी रेड में ट्रेड कर रहे थे और एकमात्र टाटा मोटर्स था जो ग्रीन में ट्रेड होते हुए दिखा है। और देखेंगे तो मोर देन वन परसेंट की तेजी दिखी। इसके पीछे के कारण देखेंगे तो नियर अराउंड 270 और 300 करोड़ के इनफ्लो इस स्टॉक में आते हुए दिखने वाले हैं, क्योंकि ये रिप्लेस कर रहा है डॉक्टर रेड्डी को और मंडे में मंडे को टाटा मोटर्स सम्मिलित हो जाएगा सेंसेक्स के अंदर, जिसके बाद ये एक्सपेक्टेड किया जा रहा है। और यहाँ देखेंगे टाटा मोटर्स ओनली ऐसा शेयर था निफ्टी के अंदर जो ग्रीन में था, बाकी सभी शेयर देखेंगे रेड में ट्रेड होते हुए दिख रहा था। और हमने कहा भी कि 390 और 410 का एक स्ट्रॉन्ग डिमांड जोन है। हालांकि उससे पहले ही यहाँ देखेंगे तो एक माइनर रेजिस्टेंस 440 के आसपास का है, इसको ब्रेकआउट करता है तो 460 और 520 तक के इजली लेवल्स दिखेंगे। एज ऑफ now resistance के आसपास ट्रेड हो रहा है और मंडे को एक स्ट्रॉन्ग अपट्रेंड इस स्टॉक में दिखने।